ये एक्सपायरी स्पेशल वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कल के दिन एक्सपायरी का jackpot ट्रेड कैसे निकालते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है और bank nifty और nifty में कल कैसा ट्रेड करना है, उसके पीछे का प्राइस एक्शन का और ऑप्शन चेन का लॉजिक क्या है। तो सबसे पहले देख लेते हैं bank nifty में किस तरीके का ट्रेड हमें कल के दिन मिल सकता है। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो bank nifty का स्पॉट का पंद्रह मिनट का चार्ट है। यहाँ पर हम लोग nifty का एनालिसिस करने से पहले bank nifty का एनालिसिस कर लेते हैं। bank nifty में अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि मार्केट ने एक रेक्टेंगल पैटर्न फॉर्म किया हुआ है। तो कल के दिन मार्केट ने जो बड़ा मोमेंटम दिखाया था उसके बाद आज मार्केट ने ये रेक्टेंगल पैटर्न फॉर्म किया हुआ है, मतलब ट्रेंड के डायरेक्शन में मार्केट अभी रेंज बाउंड फेज इंडिकेट कर रहा है। कल के दिन मार्केट अगर फ्लैट ओपन होता है और फिर ये ऊपर वाले लेवल को मतलब अड़तीस हज़ार सात सौ अस्सी के लेवल को मार्केट अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो उस केस में हमें बढ़िया अपसाइडेड मोमेंटम मिल सकता है। तो उस केस में हम लोग अड़तीस हज़ार सात सौ का जो कॉल है वो अड़तीस हज़ार सात सौ के कॉल को बाय कर सकते हैं। हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो स्टॉप लॉस मात्र साठ से सत्तर पॉइंट का रहेगा और टारगेट जो रहेगा वो टारगेट हमारा ऑलमोस्ट एक सौ अस्सी से लेके दो सौ दस पॉइंट तक का रहेगा। अभी ये मोमेंटम बहुत ही फास्ट हो सकता है। इसके पीछे का मैं आपको लॉजिक ऑप्शन चेन में जब ओपन इंटरेस्ट का एनालिसिस करूंगा तब मैं बता दूंगा कि कितने लोग यहाँ पर ट्रैप हो रहे हैं। अगर कल के दिन मार्केट गैप डाउन ओपन होता है और इस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो इमीडिएट कोई भी ट्रेड मत लीजिए। इसके पीछे का रीज़न ये है कि मार्केट अगर नीचे भी आना लगता है तो ये जो लेवल है मार्केट ये एज ए सपोर्ट की तरह काम करेगा और इस लेवल को मार्केट ब्रेक भी करता है तो मार्केट को इमीडिएट दूसरा सपोर्ट भी है। तो यहाँ पे प्राइस एक्शन किस तरीके से बनता है ये हमें देखना पड़ेगा। ये जो अपना फ्री वाला Telegram Channel है जहाँ पे मैं फ्री के इंट्राडे के सिग्नल देता हूँ वहाँ पर मैं अपडेट कर दूंगा। ये फ्री वाले Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, जहाँ पे एक लाख इकतालीस हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। यही एकमात्र मेरा ऑफिशियल चैनल है जहाँ पे मैं इंट्राडे के फ्री के अपडेट्स देता हूँ। अभी देख लेते हैं कि ऑप्शन चेन हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। तो कल के दिन मार्केट अगर बहुत गैप अप या गैप डाउन खुलता है तो इमीडिएट ट्रेड मत कीजिए। मार्केट को पहले डायरेक्शन दिखाने दीजिए कि कौन से डायरेक्शन में मार्केट जा सकता है, फिर उसके बाद ओपन इंटरेस्ट का डेटा देखेंगे और फिर उसके बाद हम लोग ट्रेड का डिसीजन ले लेंगे। तो फिलहाल के लिए अभी ओपन इंटरेस्ट का डेटा हमें क्या इंडिकेट कर रहा है इसको देख लेते हैं। अभी आपके सामने मैंने bank nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है चौदह अक्टूबर के एक्सपायरी वाला। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि ऊपरी की ऊपर की साइड की तरफ तगड़ा कॉल राइटिंग हो चुका है, मतलब मंदी वालों ने यहाँ पर अपना हेवी पोजीशन बना के रखा हुआ है। ये अड़तीस हज़ार आठ सौ का अगर लेवल मार्केट ब्रेक करता है तो इस लेवल को ब्रेक करने के बाद मार्केट में एक बड़ा शॉर्ट कवरिंग आ सकता है। ये शॉर्ट कवरिंग के पीछे का रीज़न एक ही है कि नीचे वाले रेट पे अभी कुछ लोग यहाँ से निकल चुके हैं, लेकिन कुछ लोग अभी ऑलरेडी फंसे हुए हैं। तो ये बहुत बड़े क्वांटिटी में यहाँ पर लोग फंसे हुए हैं, ये सब ट्रैप हो जाएंगे।
और उनके ट्रैप होने के कारण मार्केट इमीडिएट आपको उनतालीस हज़ार का एक साइकोलॉजिकल लेवल भी यहाँ पर दिखा सकता है। ये उनतालीस हज़ार के लेवल के ऊपर सत्रह लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट है। यहाँ पर ये लेवल तक मार्केट आसानी से पहुँच सकता है। शर्त यह है कि मार्केट फ्लैट ओपन होकर फिर इस लेवल को ब्रेक करना चाहिए। अभी देख लेते हैं कि bank nifty के बाद nifty में किस तरीके का सिनेरियो बन रहा है। nifty में अगर आप देखोगे तो आज के दिन एक बढ़िया अपसाइडेड मोमेंटम दिखाया और क्लोजिंग के टाइम मार्केट एक रेंज बाउंड फेज में चला गया है। ये बहुत बढ़िया सेटअप हमारे लिए बन के आ रहा है। कल के दिन मार्केट इसी रेंज में ओपन होके ये ऊपर के लेवल को ब्रेक करता है, मतलब 18,200 के लेवल को, तो बढ़िया अपसाइडेड मोमेंटम हम लोगों को दिखाई दे सकता है। उस केस में हम लोग 18,150 का जो कॉल है उसको बाय कर सकते हैं। उस केस में हमारा जो स्टॉप लॉस रहेगा वो स्टॉप लॉस मात्र 15 से 20 पॉइंट का रहेगा और अपना टारगेट जो रहेगा वो टारगेट ऑलमोस्ट हमारा 40 से 50 पॉइंट का टारगेट यहाँ पर हम लोगों को मिल सकता है। आज के दिन अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको मल्टीपल इनसाइड कैंडल मिल चुके थे। ये इनसाइड कैंडल को ब्रेक करने के बाद मार्केट ने बहुत बढ़िया वन साइडेड मोमेंटम दिखाया था। तो प्राइस एक्शन के हिसाब से जब भी मार्केट एक रेंज बाउंड फेज में चला जाता है तो जितने टाइम के लिए यहाँ पर रेंज बाउंड फेज में मार्केट रहेगा उतना बढ़िया ब्रेकआउट हम लोगों को मिल जाएगा। इसके पीछे का रीज़न एक ही है, जब भी मार्केट ये रेंज बाउंड फेज में रहता है यहाँ पर बहुत सारे राइटर जो है वो प्रीमियम डीके का बेनिफिट लेने के लिए यहाँ पे पोजीशन इनिशिएट करते हैं। और ये एक्सपायरी के दिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जितना ज़्यादा यहाँ पर राइटर का पोजीशन फंस जाएगा उतना बढ़िया हम लोगों को अपसाइडेड मोमेंटम मिल जाएगा। अभी मैं आपको ऑप्शन चेन में बताता हूँ। यहाँ पर आपके सामने मैंने nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है। ये 14 अक्टूबर के एक्सपायरी वाला ऑप्शन चेन है। यहाँ पे 18,200 के ऊपर कॉल की साइड में अगर हम लोग देखते हैं तो 48 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, 18,300 के ऊपर 46 लाख का ओपन इंटरेस्ट है और 18,400 के ऊपर उनतालीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ऊपरी वाले स्ट्राइक प्राइस पे अच्छा खासा लोगों ने एडिशन किया हुआ है, लेकिन उसके नीचे वाले स्ट्राइक प्राइस में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर लोग एग्जिट हो जा रहे हैं। ये एग्जिट हो रहे हैं, इनका मतलब इनको कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस लूज हो चुका है कि मार्केट अभी जो है वो नीचे आने की प्रोबेबिलिटी कम है। तो यहाँ पर मंदी वाले जो है वो मंदी वालों ने यहाँ पे ऊपर की साइड की तरफ तगड़ा पोजीशन बनाया हुआ है और नीचे की साइड से लोग एग्जिट मार रहे हैं। अगर आपको ऑप्शन चेन का फ्री वाला कोर्स करना है तो उसके सब डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर दिए हुए हैं और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, वहाँ पर जाके आप देख सकते हो। यहाँ पे पुट की साइड में हम लोग सपोर्ट आइडेंटिफाई करते हैं तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि 18,000 के ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। इक्यावन लाख में से 31 लाख शेयर आज ही के दिन ऐड हुए हैं, लेकिन ये सब जो है वो हेजिंग के कारण है, तो इसको हम लोग ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देंगे। हमारे लिए ये जो लेवल है 18,200 का, ये जैसे ही ब्रेक हो जाएगा एक बढ़िया वन साइडेड मोमेंटम हम लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आपको कल के दिन jackpot का ट्रेड आइडेंटिफाई करना है तो उसके पीछे का भी लॉजिक मैं आपको एक्सप्लेन करके दे देता हूँ। jackpot का ट्रेड जिसको आप हीरो या जीरो ट्रेड बोलते हैं वो कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, इसके पीछे का लॉजिक आप यहाँ पर समझ लीजिए। यहाँ पे आपको इनिशियली डेढ़ बजे तक वेट करना है। डेढ़ बजे के बाद कॉल की साइड में आपको देखना है हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पर बना हुआ है। मान लो 18,200 के लेवल के ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है तो आप लोगों को क्या करना है, इस लेवल का ब्रेकआउट होने तक वेट करना है। और ब्रेकआउट के बाद मार्केट यहाँ पे थोड़े टाइम के लिए सस्टेन हो जाता है, तो ये नीचे वाले लेवल पर जो भी लोगों ने शॉर्ट का पोजीशन इनिशिएट किया रहेगा, मतलब कॉल राइट किया रहेगा, वो सब राइटर लोग जो है वो ट्रैप हो जाएंगे। और लाइटर लोग एक बार ट्रैप हो गए तो उनके पास टाइम कम रहता है। डेढ़ बजे के बाद अगर आप देखोगे तो साढ़े तीन बजे तक ही मार्केट चालू रहने वाला है। तो साढ़े तीन बजे से पहले एट एनी कॉस्ट उनको क्या करना पड़ेगा, उनका सेल का पोजीशन जो है वो निकालना पड़ेगा। तो सेल का पोजीशन निकालने के लिए वो लोग यहाँ पर बाय का ऑर्डर पंच करेंगे, प्लस साइड लाइन पर बैठे हुए लोग भी यहाँ पर ये लेवल ब्रेक होने के बाद बाय का ऑर्डर पंच करेंगे और इसकी वजह से मार्केट में एक बढ़िया अपसाइडेड मोमेंटम हम लोगों को दिखाई दे सकता है। ये हो गया कॉल के साइड रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होने के बाद कैसे आपको jackpot ट्रेड आइडेंटिफाई करना है। इस केस में हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को out of the money option select करना है जिसका प्रीमियम पंद्रह से रुपया बीस रुपये तक रहेगा। उसका स्टॉप लॉस जो रहेगा वो मात्र पाँच रुपये का हमें रखना है और टारगेट जो रखना है वो target subject to the market movement रखना है। अगर आप मल्टीपल लॉट में ट्रेड करते हो तो मल्टीपल लॉट में ट्रेड करने के लिए पार्शियल प्रॉफिट कैसे बुक करना है, मनी मैनेजमेंट कैसे बुक करना है, ट्रेलिंग स्टॉप कैसे लगाना है, ये सब मैंने अपने YOUTUBE वाले चैनल के वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है। इस YOUTUBE चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा सकते हो और यहाँ पे जितने भी वीडियो है वहाँ पर आपको वो देखने को मिल जाएगा। अभी पुट की साइड में हम लोगों को कैसे jackpot ट्रेड मिल सकता है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सेम पुट की साइड में डेढ़ बजे तक वेट करना पड़ेगा। डेढ़ बजे के बाद जिस स्ट्राइक प्राइस के ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना रहेगा उस स्ट्राइक प्राइस को आपको मार्क करके रखना है। उस स्ट्राइक प्राइस को अगर डेढ़ बजे के बाद मार्केट ब्रेक करके वहाँ पर सस्टेन होता है तो उस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, जो भी वो स्ट्राइक प्राइस का या फिर out of the money strike price वाला जो भी पुट ऑप्शन रहेगा पंद्रह से रुपये बीस रुपये तक का, उसको हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हो। सेम हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो पाँच रुपये का रहेगा और टारगेट जो रहेगा वो target subject to the market momentum रहेगा। तो इस तरीके से आप jackpot ट्रेड जो है वो jackpot ट्रेड आइडेंटिफाई कर सकते हो। इसी तरीके के एजुकेशनल कंटेंट के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो को लाइक करने के बाद अपने Telegram Channel को और YOUTUBE चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.